हेलो फ्रेंड्स, कई तरह के स्प्रिंग rolls आपने खाए होंगे, लेकिन आटे से बने हुए स्प्रिंग rolls शायद आपने कभी नहीं खाए होंगे। यकीन मानिए ये बहुत ही क्रिस्पी एंड टेस्टी बनते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक बाउल में ले लेते हैं दो कटोरी आटा और आटे के साथ उसमें मिला लेंगे थोड़ा सा नमक और दो तीन चम्मच ऑयल, जिससे ये क्रिस्पी बने। अब हम इसको गुनगुने पानी से गूंद लेंगे और इसका आटा बिल्कुल ऐसा बनाएं जैसे कि हम कचौड़ी या समोसे का आटा बनाते हैं, क्योंकि spring roll अगर क्रिस्पी ना बने तो खाने में मज़ा नहीं आता है। तो उसी प्रकार हम आटे को गूंदेंगे और उसे ढककर दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए हम फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो मैंने spring roll के फिलिंग्स में नूडल्स नहीं डाले, सिर्फ सब्जियां ही डाली हैं। तो जो भी सब्जियां आपके पास अवेलेबल हो तो आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। तो मैंने डाल दिए हैं शिमला मिर्च, बीन्स और पत्ता गोभी, और मैं इसको फूड प्रोसेसर में फाइनली चॉप्ड कर लूँगी। देखिए बहुत ही बारीक फाइन चॉप्ड सब्जियों का मिश्रण बनके रेडी है। इस तरह की सब्जियों के मिश्रण से आप टिक्कियाँ, पराठे, मोमोज आदि भी बना सकते हैं। तो चलिए हम थोड़ा सा इसको तड़का रेडी कर लेते हैं। तेल लेंगे दो चम्मच और उसके अंदर मिला लेंगे थोड़ा सा ज़ीरा और फाइन चॉप्ड डालेंगे इसमें अनियन, थोड़ा सा भून लेंगे और उसी के साथ मिला लेंगे हम इसमें हरी मिर्च, अदरक, लहसुन का पेस्ट थोड़ा कुटा हुआ। उसको थोड़ा सा भूनने के बाद इसके अंदर मिला लेंगे सारी सब्जियां। सब्जियां मिलाने का मतलब ये है कि इसके इसके अंदर जो भी पानी है हमें उसको थोड़ा सा सुखाना है। और मैंने इसके अंदर आधी कटोरी मटर भी मिलाए हैं। तो इसको तेज़ आंच पर ऐसे ही भूनते रहें, फ्राई करते रहें। अभी जो भी मसाला हमें मिलाना है बाद में मिलाएंगे जब हम इसको ठंडा कर लेंगे। देखिए सब्जी को पानी थोड़ा सूख गया है तो मैंने इसको बाउल में अलग से निकाल लिया है ठंडा करने के लिए। ठंडा होने के बाद अब इसके अंदर अपने हिसाब से आप मसाले तैयार कर सकते हैं। तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा बॉयल पोटैटो मिलाया है और थोड़े बेसिक से मसाले जैसे कि मिर्च, हल्दी, अमचूर इत्यादि। देखिए, और थोड़ा सा हरा धनिया और उसको मिलाकर तैयार कर लेंगे। ये हमारी फिलिंग एकदम रेडी है। आप अपने हिसाब से इसको और चटपटा बनाने के लिए मसाले ऐड कर सकते हैं। तो हम आटा देख लेते हैं। आटे के बराबर बराबर बॉल्स रेडी कर लेंगे और एक बॉल लेकर इसको रोटी की तरह फैला लेंगे। बिल्कुल भी मोटा ना रखें, हमें बारीक एकदम चपाती टाइप बनाना है। और फिर इसके अंदर एक चम्मच भर के मसाला डाल दें।
घटिया फिल्म के डायलॉग बोल रहे हो तुम सब।
और फ्राई करते वक्त ये फटे ना, तो इसके लिए एक मैंने एक स्लरी बनाई है। पानी और आटे का घोल बना के तैयार हो जाता है और उसको चारों तरफ लगा दे जिससे कि अच्छे से चिपक जाए और फ्राई करते वक्त फटे ना। देखिए इस तरह हम spring roll रेडी कर लेंगे। दोनों तरफ से बंद करके अच्छे से इसको रोल कर लें, टाइट रोल करें जिससे कि खुले ना। इसी तरह हम सारे spring rolls रेडी कर लेंगे। देखिए मैंने सारे spring rolls बनाकर रेडी कर लिए हैं। और अब हम कढ़ाई में तो तेल डालेंगे इसको फ्राई करने के लिए। इस इस तरह spring roll बनाकर आप इनको फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं, जिससे कि आने वाले मेहमान कभी भी आए और आप इनको बनाकर एक दो दिन पहले रेडी कर सकते हैं और उनके आते ही बस फ्राई करते ही उनके सामने आप सर्व कर सकते हैं। अब इन अब हम spring rolls को फ्राई करेंगे कम आंच पे, जैसे कि मैंने पहले बताया था समोसे कचौड़ी फ्राई करते हैं, बिल्कुल ऐसे। देखिए spring roll फ्राई होकर रेडी हो गए हैं। अब हम इनको सर्व कर लेते हैं। बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी बने हैं और इसके अंदर नूडल्स भी नहीं है जो सेहत के लिए हानिकारक होते हैं। मैंने सारी सब्जियां भर भर के इसके अंदर डाली हैं क्योंकि आजकल बच्चे सब्जियां तो खाते नहीं, तो उनको किसी ना किसी तरह तो खिलाना है। तो देखिए spring rolls रेडी हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे बनाई हुई रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my recipes.